तो आज हम हमारे autocad 2D practice set को कंप्लीट करते हुए इस वाले असाइनमेंट को करेंगे। इससे पहले हमने इन वाले असाइनमेंट को प्रैक्टिस सेट के अंदर किया था और नीचे प्लेलिस्ट का लिंक भी है, वहाँ पर और भी बहुत सारा ड्राइंग हमने किया था। अगर ये सारा ड्राइंग आपको आता है तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं आता है तो प्लेलिस्ट को कंसिडर कर सकते हो। ओके, और अगर आप सिर्फ इस वाले ड्राइंग को देखने के लिए आए हो तो मैं कुछ भी नहीं कहने वाला, सिर्फ ये वाला ड्राइंग देखकर ही तुम चले जा सकते हो। ओके, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, हमारा यहाँ पर लाइन वेट देखेंगे 0.30 mm और नी और उसके ऊपर यहाँ पर व्हाइट कलर चूज करेंगे। ओके, या तो आप यहाँ पर लेयर भी क्रिएट कर सकते हो, पर मैं उतना एडवांस लेवल पर अभी के लिए तो नहीं जा रहा। जब हम मशीन ड्राइंग करेंगे तब हम जाएंगे। कुछ दिनों बाद ही इस प्लेलिस्ट के अंदर टू डी मशीन ड्राइंग का भी वीडियो आएगा autocad का। ओके, तो फिलहाल हम यहाँ पर क्या करेंगे, मैं क्या सोच रहा हूँ, मैं ड्राइंग लाइव में पहली बार करने जा रहा हूँ, तो देख पा रहा हूँ कि क्योंकि मैं बता ही दिया था कि प्रैक्टिस सेट में हो रहा है, तो मैं अभी प्रैक्टिस करने के लिए नया नया ड्राइंग कर रहा हूँ। ओके, तो फिलहाल मैं यहाँ पर इस वाले लाइन को करूँगा, यहाँ पर इसका डेटा भी गिवन है। ओके, उसके बाद मैं क्या करूँगा, इन सारे लाइन का ऑफसेट लूँगा और ऑफसेट लेने के बाद मैं क्या करूँगा, मिडिल लाइन से मुझे यहाँ पर भी ऑफसेट दिख गया और उसके बाद ये वाला लाइन होने कर यहाँ इतना दूर यहाँ पर भी एक ऑफसेट ले लूँगा। उसके बाद हम यहाँ पर फिलेट भी ले सकते हैं या टेंजेंट टेंजेंट रेडियस वाला सर्कल भी ले सकते हैं। यहाँ पर देखो रेडियस रेडियस दिया भी हुआ है। ओके, और यहाँ पर हमें कुछ सर्कल फर्कल लेने के, के बाद ट्रिम फिम करना होगा। तो बहुत ही आसान सा ड्राइंग मुझे फ़िलहाल तो लग रहा है, और कुछ भी हो, आसान हो या टफ हो, मज़ा बहुत आएगा। ओके, तो फिलहाल हम ये वाला ड्राइंग करने के पहले हम ये वाला लाइन खींचेंगे। उसके बाद यहाँ पर इस 0.5 है, मतलब इसका आधा कितना होगा, इसका आधा होगा 0.25, मतलब ऊपर भी 0.25 और नीचे भी 0.25, तो हम ऑफसेट ले लेंगे। ओके, तो हम यहाँ पर पहले एल दबा के एंटर मार रहे हैं। एल क्या होता है, लाइन कमांड होता है। ओके, तो एल दबा के एंटर मारने के बाद हम यहाँ पर नॉर्मली कहीं पर भी एक लाइन खींच दो, एस्केप दबाओ। उसके बाद मैं क्या करूँगा, इस लाइन को क्लिक करूँगा, क्लिक मतलब सिलेक्ट करूँगा। इस लाइन को सिलेक्ट करने के बाद ओ एफ एफ दबा के एंटर मारूंगा तो ऑफसेट होगा। तो कितना ऊपर ऑफसेट हो, होगा, 0.25 दबा के एंटर मारूंगा। उसके बाद क्लिक कर दूंगा, फिर से इस मेन लाइन को क्लिक करके नीचे की तरफ भी क्लिक कर दूंगा, तो हमारा ऑफसेट हो गया। उसके बाद हम यहाँ पे इसको जोड़ देंगे, तो एल दबा के एंटर मारते हैं, लाइन टूल लेते हैं, यहाँ पर क्लिक करके यहाँ पर जोड़ देते हैं, काम खत्म, एस्केप दबा दो। तो ये हमारा एक काम तो खत्म हो गया। उसके बाद हम यहाँ पर इतना इतना डिस्टेंस पर और एक ऑफसेट है। ओके, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, इसको क्लिक करेंगे, यहाँ पर मैं सिलेक्ट करूँगा, ओ एफ एफ दबा के एंटर मारूंगा, इधर ले आके थ्री पॉइंट सिक्स एट दबा के एंटर क्लिक करना होता है। ओके, तो इस दायरे में ही हमारा पूरा काम है। तो बाकी जो काम है वो हम ट्रिम कर देंगे, टी आर डबल एंटर करेंगे, यहाँ पर एक्स्ट्रा जो चीज़ है इसको इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। ओके, उसके बाद हम क्या करेंगे, उसके बाद हमें पता है कि यह जो मिडिल लाइन है, इस मिडिल लाइन के ऊपर एक ऑफसेट है 0.50, देखो ये वाला 0.50, तो वो हम ले लेंगे, ओ एफ एफ दबा के एंटर मारेंगे। उसके बाद ऊपर की तरफ डायरेक्शन देके 1.50 देकर एंटर मारूंगा, यहाँ पर क्लिक करूंगा, काम खत्म। उसके बाद इस लाइन से भी नीचे एक ऑफसेट होगा थ्री, थ्री पॉइंट जीरो जीरो दबा के मैं एंटर मारूंगा, तो यहाँ पर क्लिक करूंगा तो ऑफसेट हो जाएगा, काम खत्म हमारा। एक्चुअली मेन काम तो खत्म हो ही गया। उसके बाद एक सेकेंड, यहाँ पर और कुछ भी और कुछ चाहिए यहाँ पर आ, फिलहाल। अच्छा, इस लाइन से देखो, इस लाइन से इतना दूर एक ऑफसेट है यहाँ पर, तो भी ले लेते हैं। इस लाइन मतलब यहाँ पर जो ये वाला जो लाइन है, इस लाइन से कितना दूर, यहाँ पर 1.75 दूर एंटर, एंटर मारूंगा। उसके बाद यहाँ पर एक ऑफसेट हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर भी एक ऑफसेट है, ये देखो यहाँ पर भी एक ऑफसेट है 1.62 इसी के बेस पर। तो फिर से मैं इसको क्लिक करूँगा, क्लिक करने के बाद इस तरफ जाके 1.62 दबा के एंटर मारूंगा, ऑफसेट हो गया। उसके बाद यहाँ पर जो पॉइंट है ना, इस पॉइंट के बेस में इधर एक ऑफसेट है, ये देखो 1.38 वाला, ओके। तो यहाँ पर हम आके 1.38 दबा के एंटर मारेंगे। उसके बाद हमारा सब कुछ हमने ले लिया। अब हम एस्केप मारते हैं और हम यहाँ पर भी इसको थोड़ा साफ कर लेते हैं। साफ करके हम यहाँ पर चिन्ह कर देते हैं कि हमने कौन सा कौन सा यूज़ कर लिया। ये हमने यूज़ कर लिया, ये भी यूज़ कर लिया, ये भी यूज़ कर लिया, इन दोनों को भी यूज़ कर लिया और इसको भी यूज़ कर लिया, इसको भी यूज़ कर लिया। तो हमारा काम खत्म। उसके बाद ये लाइन ऊपर तक जाएगा तो इसको हम एक्सटेंड कर देंगे। ई एक्स दबा के एंटर मारो, ओके। यहाँ पर एक बार क्लिक करो autocad पर, ई एक्स दबा के एंटर मारो। उसके बाद इस लाइन को ऊपर की तरफ एक्सटेंड करना होगा, इसका काम ऊपर है और इसका काम यहाँ पर नीचे है, तो हमें इसको नीचे की तरफ एक्सटेंड करना होगा और इसका काम कहीं भी नहीं है, ओके। और यहाँ पर हम क्या करेंगे, यहाँ पर हम एक सर्कल लेंगे, इसका रेडियस है zero point six zero zero पर, तो इसको हम यहाँ पर क्रॉस कर देते हैं क्योंकि यहाँ पर हम काम करेंगे, ओके। तो हम सी दबा के एंटर मारते हैं सर्कल लेने के लिए। उसके बाद यहाँ ये हमारा सेंटर पॉइंट है, इसको क्लिक करके उसका रेडियस वाला सर्कल है तो सिर्फ हमें 0.06 दबा के एंटर मारना है, काम खत्म। उसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पर तो लाइन खींचेंगे। वो कैसे खींचेंगे, एल दबा के एंटर मारेंगे तो लाइन टूल एक्टिव होगा। उसके बाद यहाँ पर हम यहाँ पर जो इसका क्वाड्रेंट है, इसको क्वाड्रेंट से ही क्या ले लेते हैं, क्वाड्रेंट से भी तुम यहाँ पर ले सकते हो, या फिर मैं सोच रहा था अगर मैं टेंजेंट से लेता, जैसे कि यहाँ पर लाइन टूल तो एक्टिव है, यहाँ पर शिफ्ट दबा के राइट क्लिक करके टेंजेंट क्लिक करो, उसके बाद यहाँ पर इस सर्कल का टेंजेंट कहीं पर भी क्लिक करो, उसके बाद फिर से यहाँ पर शिफ्ट दबा के राइट क्लिक करके परपेंडिकुलर क्लिक करो, उसके बाद इस लाइन पर कहीं पर भी क्लिक करो तो परपेंडिकुलर हो जाएगा, काम खत्म। उसके बाद एस्केप दबा दो, फिर से इसको तुम डायरेक्ट इधर वही प्रोसेस इस्तेमाल करो, या फिर मैं इसको कॉपी कर देता हूँ, सी पी कॉपी भी कर सकते हो या फिर तुम मिरर भी कर सकते हो, एम आई एंटर मिरर हो गया, ओके।
मिरर इस इस लाइन के रिस्पेक्ट पर मिरर हो गया। उसके बाद नो दबा दूंगा, काम खत्म। आप एक काम करने का बहुत तर, ज़्यादा तरीका है, आप जो भी चूज़ कर सकते हो। ओके, आ, तो ये हमारा, तो ये इधर हमारा काम खत्म हो गया। यहाँ पर ट्रिम करना है ना, टी आर डबल एंटर करूँगा और इधर ट्रिम करूँगा, ये हमारा काम खत्म। और इस लाइन को रहने दो, बाद में हम इसको सेंटर लाइन में कन्वर्ट कर देंगे, या तो तुम डिलीट भी करो, कोई लफड़ा नहीं है। ओके, इधर भी हम डिलीट कर देते हैं, कोई बात नहीं। उसके बाद यहाँ पर हम क्या करेंगे, यहाँ पर देखो, यहाँ पर ये 0.5 है ना, तो इधर भी ये भी पूरा 0.5 ही है। ओके, तो 0.5 का आधा कितना है, 0.25। ओके, हमने कैलकुलेट किया था 0.25, तो वही हम पहले कर लेते हैं। यहाँ पर एक काम ख़त्म होने दो, उसके बाद हम नेक्स्ट काम करेंगे। यहाँ पर फिर से इसको क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद ओ एफ एफ दबा के एंटर मारेंगे, ऑफसेट कितना होगा 0.25 दबा के एंटर मारेंगे, यहाँ पर क्लिक करेंगे और 0.25 ही हुआ ना, यहाँ पर क्लिक करके 0.25, थोड़ा मोटा नहीं हो गया, कोई बात नहीं। आ, उसके बाद इसके दबा दो, उसके बाद हम ट्रिम कर देंगे जो हमें नहीं चाहिए, टी आर डबल एंटर करेंगे। उसके बाद एक सेकेंड, यहाँ पर हम टी आर किए ना, टी आर डबल एंटर करेंगे, ये लाइन हमें नहीं चाहिए, ये लाइन भी नहीं चाहिए, ये लाइन भी नहीं चाहिए, और यहाँ पर ये लाइन भी नहीं चाहिए, ये लाइन भी नहीं चाहिए, ये लाइन भी नहीं चाहिए, और ये लाइन भी नहीं चाहिए, और ये लाइन भी नहीं चाहिए। उसके बाद हम यहाँ पर ना क्या करते हैं, यहाँ, यहाँ पर हम ये, ये देखो यहाँ पर एक ऑप्शन है टेंजेंट टेंजेंट रेडियस वाला ऑप्शन है, इसको हम क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर इस लाइन पर टेंजेंट, इस लाइन पर टेंजेंट, और हाँ, रेडियस कितना होगा, ऊपर देखो लिखा है 1, तो 1 दबा के एंटर मारेंगे, काम खत्म। उसके बाद इस तरफ भी हम उसको रिपीट करेंगे, टेंजेंट टेंजेंट रेडियस वाला सर्कल को रिपीट करेंगे। तो यहाँ पर भी क्लिक करो और यहाँ पर भी क्लिक करो, उसके बाद एक रेडियस है 1 दबा के एंटर मारो, काम खत्म। उसके बाद टी आर दबा के डबल एंटर करो, ट्रिम कर दो जो हमें नहीं चाहिए, इस पार्ट को नहीं चाहिए, इस पार्ट को नहीं चाहिए, और इस पार्ट को भी नहीं चाहिए, इस पार्ट को भी नहीं चाहिए। तो देखो एक साइड हमारा लगभग कंप्लीट हो चुका है। उसके बाद चलो ऊपर की साइड को चलते हैं, यहाँ पर कुछ बाकी तो नहीं रहेगा। अच्छा, यहाँ पर ये रेडियस हमने यूज़ किया अभी अभी। उसके बाद यहाँ पर ऊपर, ऊपर हमें यहाँ पर सेंटर पॉइंट तो पहले ही मिला हुआ है सर्कल का। ओके, तो हम यहाँ पर सी दबा के एंटर मार रहे हैं सर्कल, यहाँ पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद ये डायमीटर वाला सर्कल है। ओके, तो यहाँ पर हम डी दबा के एंटर मारेंगे, उसके बाद 0.13 दबा के एंटर मारेंगे, सर्कल हो गया। उसके ऊपर भी एक सर्कल है, तो फिर से हम स्पेस भी दबा सकते हो या सी दबा के भी एंटर कर सकते हो। फिर से हम इस सेंटर पॉइंट को लेंगे, सेंटर पॉइंट तो पता है। उसके बाद नॉर्मली रेडियस वाला सर्कल है, तो हम 0.25 दबा के टू टू सिक्स क्यू दबा दिया, टू फाइव दबा के एंटर मारेंगे, हमारा काम खत्म। उसके बाद तुम ये वाला लाइन चाहो तो डिलीट कर दो, हाँ ओके डिलीट कर दो या इरेज कर दो, तुम्हारी मर्जी। उसके बाद हम यहाँ पर क्या करेंगे, उसके बाद हमें एल दबा के एंटर करेंगे। अच्छा यहाँ पर ना ये दोनों यहाँ पर देखो, यहाँ से एक सर्कल आ रहा है, यहाँ पर दिखा देता हूँ। यहाँ पर देखो, यहाँ से मैं टेंजेंट लेकर, ओके, यहाँ पर एक सर्कल आ रहा है, तो एक सर्कल के ऊपर दूसरा सर्कल कैसे टेंजेंट होता है वो हमें ये पैरामीट्रिक ऑप्शन के अंदर पता है, पर हमें उन झमेला पर नहीं आना। मैं यहाँ पर सिर्फ एक लाइन और यहाँ पर लाइन खींच दूंगा, उसके बाद नॉर्मली नीचे वाला प्रोसेस को रिपीट करूँगा। ओके, तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, अगर आप हमारे प्लेलिस्ट को कंटिन्यू देख रहे हो तो ये सारा ऑप्शन आपको बहुत ही आसानी से आता है। ओके, फिलहाल मैं यहाँ पर एल दबा के ऑटोकैड पर एक बार क्लिक करता हूँ। हाँ, एल दबा के एंटर मारता हूँ तो लाइन हो गया। उसके बाद देखो यहाँ पर मुझे क्वाड्रेंट दिख गया दिख गया, तो इसको मैं सीधा यहाँ पर नीचे खींच रहा हूँ। ऑर्थो मोड ऑन कर लो, नहीं तो प्रॉब्लम होगा। ओके, सीधा यहाँ पर नीचे खींच देता हूँ, एस्केप करता हूँ, स्पेस दबाता हूँ, फिर से यहाँ पर क्वाड्रेंट मिल गया, इसको मैं सीधा नीचे खींच कर यहाँ पर छोड़ दो। उसके बाद हमें फिर से ये टेंजेंट टेंजेंट रेडियस वाला सर्कल लेना है। उसके बाद यहाँ पर क्लिक करो और यहाँ पर क्लिक करो। क्लिक करने के बाद रेडियस दो, वन दबा के एंटर मारो, काम खत्म। उसके बाद फिर से टेंजेंट टेंजेंट रेडियस वाला सर्कल लो, यहाँ पर टेंजेंट लो, यहाँ पर टेंजेंट लो और यहाँ पर हमारा रेडियस वन दबा के एंटर, खत्म। ओके, उसके बाद हम यहाँ पर ट्रिम करेंगे, टी आर डबल एंटर करेंगे, ये हमें नहीं चाहिए और ये भी हमें नहीं चाहिए और यहाँ पर ये भी हमें नहीं चाहिए और ये भी हमें नहीं चाहिए। उसके बाद अच्छा यहाँ पर ये भी हमें एक्चुअली नहीं चाहिए और यहाँ पर इस लाइन को भी छोड़ दो। आ, ओके, इस लाइन की भी ज़रूरत नहीं, यहाँ पर इस लाइन की भी ज़रूरत नहीं, हमारा लगभग काम खत्म हो गया और इसका भी ज़रूरत नहीं है। ओके, और कुछ रह गया है तो मुझे बता सकते हो। फिलहाल तो मेरा तो लग रहा है कोई सब कुछ कंप्लीट हो चुका है। आ, अच्छा, मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि यहाँ पर जो डिस्टेंस है ये थोड़ा मतलब मोटा हो चुका है और यहाँ पर ये डिस्टेंस थोड़ा छोटा हो चुका है। ओके, तो आप आ, खुद से कर लेना। ओके, अगर मेरा डायमेंशन में कुछ गड़बड़ हो गई है, ओके, आपको प्रोसेस तो पता चल गया, इसको भी काट देता हूँ, इसको भी काट देता हूँ। उसके बाद हम क्या करेंगे, सेंटर लाइन लेंगे। आ, यहाँ पर देखो, यहाँ पर ना कुछ फिलेट्स अप्लाई है, पर फिलेट्स का कुछ रेडियस यहाँ पर दिया नहीं है। आ, तो हम खुद से भी यहाँ पर फिलेट लगा सकते हैं। आ, पहले हम यहाँ पर सेंटर लाइन दे देते हैं, उसके बाद जो करना है करना। यहाँ पर हम प्रॉपर्टीज पर जाएंगे, प्रॉपर्टीज पर जाने के बाद यहाँ पर आ, इसको बाइलेयर करते हैं, बाइलेयर इसको व्हाइट को हम येलो करते हैं, क्योंकि हम डायमेंशन हमेशा येलो पर देते हैं। हालांकि तुम यहाँ पर अलग एक लेयर भी क्रिएट कर सकते हो, पर वो बात की बात है। यहाँ पर एनोटेट पर जाएंगे, यहाँ पर सेंटर के अंदर सेंटर मार्क्स का ऑप्शन है, यहाँ पर इसको क्लिक करेंगे, सेंटर मिल गया। उसके बाद यहाँ पर भी क्लिक करेंगे, सेंटर मिल गया। मुझे अभी भी लग रहा है यहाँ पर मैंने कुछ गड़बड़ किया है, एक सेकंड, इसका रेडियस मैं देख लेता हूँ। यहाँ पर मैं एनोटेट पर जाने के बाद यहाँ पर इसका रेडियस अगर मैं देखूँगा, यहाँ पर radius zero point zero point zero six एकदम परफेक्ट ही है, पर फिर भी मुझे ऐसा क्यों लग रहा है मुझे नहीं पता। ओके, यहाँ पर मैं इसको खींच कर एकदम नीचे की तरफ ले आऊँगा, क्योंकि असाइनमेंट पर ऐसा ही है। इसको भी मैं एकदम यहाँ से खींच कर इधर ले जाके इधर छोड़ दूंगा। ओके, उसके बाद आप चाहो तो इसका भी एक सेंटर लाइन ले सकते हो। वो कैसे लोगे, यहाँ पर फिर से एनोटेट पर जाओ, यहाँ पर देखो सेंटर के अंदर सेंटर लाइन का भी एक ऑप्शन, यहाँ पर क्लिक करो। उसके बाद इस लाइन और इस लाइन का सेंटर लाइन चाहिए, देखो सेंटर लाइन मिल गया, काम खत्म। इसको तुम पकड़ो, पकड़ के इधर ले आओ, उसके बाद छोड़ दो। ओके, तो हर चीज़ का सॉल्यूशन है ऑटोकैड के पास। ओके, तो फिलहाल मैं यहाँ पर डायमेंशन एक बार देखा देख लेता हूँ, मतलब मेरा शांति, मैं शांति नहीं कर पा रहा, मुझे लग रहा है कि कुछ गलती हो गई है। ओके, मैं यहाँ पर लीनियर वाला डायमेंशन लेता हूँ। लीनियर वाला डायमेंशन लेने के बाद मैं यहाँ पर एक सेकंड एस्केप दबाओ, स्पेस दबाओ, यहाँ पर जो सेंटर पॉइंट है, इस सेंटर पॉइंट के साथ मैं इस सेंटर पॉइंट का डिस्टेंस मापता हूँ। एखाने कितना कितना है, 1.38, एकदम परफेक्ट है। उसके बाद फिर से स्पेस दबाता हूँ, फिर से यहाँ से सेंटर पॉइंट मापता हूँ, यहाँ पर क्लिक करके यहाँ पर सेंटर पॉइंट दिया है ना, हाँ यहाँ पर सेंटर पॉइंट दिया है, तो कितना दिया है यहाँ पर 1.62, ये भी एकदम ठीक है। पर मुझे ऐसा क्यों लग रहा है यार। ओके, अच्छा यहाँ पर जो एरो है बाहर की तरफ है, तो इसको तुम ना यहाँ पर ऐसे इस पूरे को सिलेक्ट करके इस एरो को तुम फ्लिप कर सकते हो, यहाँ पर फ्लिप एरो कर सकते हो, अंदर की तरफ भी हो जाएगा। ओके, यहाँ पर भी तुम इसे फ्लिप एरो कर दो। हमें किसी के साथ मतलब डायमेंशन में किसी के साथ ओवरलैप नहीं होना चाहिए। ओके, उसके बाद यहाँ पर सब कुछ तो मुझे सही लग रही लग ही रहा है। यहाँ पर कुछ फिलेट का ऑप्शन नहीं है फिलहाल तो, तो मैं नहीं दे रहा, आप यहाँ पर कुछ फिलेट दे देना। ओके, अच्छा फिलेट अगर नहीं देना तो, तो फिलेट भी मैं देखा दिखा देता हूँ। यहाँ पर एफ दबा के एंटर मारो, फिलेट हो जाएगा। उसके बाद तुम फिलेट का रेडियस कितना दोगे, आर दबा के एंटर मारो, यहाँ पर रेडियस तुम कितना दोगे, यहाँ पर रेडियस मैं 0.02 देकर एंटर मारता हूँ। उसके बाद हम यहाँ पर ट्रिम करेंगे तो टी दबा के एंटर मारो। ओके, उसके बाद यहाँ पर ट्रिम, अच्छा नो ट्रिम पर क्लिक करो। उसके बाद हम एम दबा के एंटर करेंगे, ये तो बहुत सारा फिलेट देना है। यहाँ पर क्लिक करके मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा, छोटा सा फिलेट हो गया। यहाँ पर भी क्लिक करके यहाँ पर क्लिक करूँगा और यहाँ पर भी क्लिक करके यहाँ पर क्लिक करूँगा। उसके बाद मुझे लग तो रहा है कि हर जगह फिलेट दिया हुआ है, मतलब ऐसे घुमावदार लग रहा है, तो तुम इसको हर जगह ऐसे फिलेट देते रहना। फिलहाल मैं यहाँ पर दो जगह दिखा दिया, उसके बाद तुम कर लेना। उसके बाद यहाँ पर इस कोने को छोड़कर बाकी सब ट्रिम कर दो, टी आर डबल एंटर करके इस जगह पर इसको ट्रिम कर दो, इस जगह पर भी इसको ट्रिम कर दो, इस जगह पर भी, और ये नीचे वाला जहाँ जहाँ भी तुम फिलेट दोगे यहाँ पर ट्रिम कर देना। अगर थोड़ा सा बड़ा गोल करना चाहते हो तो रेडी आर दबा के एंटर मारना, उसके वहाँ पर मैंने जो 0.02 दिया वहाँ पर तुम 0.04 दे दो ना तो ज़्यादा बड़ा हो जाएगा। और यहाँ पर इसको ट्रिम मत करो क्योंकि इस कोने से यहाँ पर पूरा डायमेंशन है। ओके, और मुझे ऐसा लग रहा है कि इसका स्केल तुम्हें बढ़ाना पड़ेगा, क्योंकि अगर मैं इस पूरे टेम्पलेट का प्रिंट आउट करूँगा तो ए बॉडी दिख जाएगा पर ए वाला बॉडी नहीं दिखेगा, इसलिए तुम्हें इसका स्केल बढ़ाना होगा।
दुगना बढ़ा दो, पर कैसे बढ़ाओगे उसका प्रोसेस मैंने इस वाले वीडियो पर दिखाया था। ये भी उतना ही छोटा था पर इसका स्केल मैंने बढ़ा दिया है और स्केल बढ़ाने के बाद डायमेंशन में एक प्रॉब्लम आता है, उसका भी सॉल्यूशन मैंने इस वीडियो पर ही करके दिखाया है। नीचे प्लेलिस्ट का लिंक होगा, आप चेकआउट कर सकते हो या नहीं करना तो ऑल द बेस्ट। आज के लिए बाय बाय, फिर मिलेंगे नेक्स्ट प्रैक्टिस असाइनमेंट पर।